हेलो गाइज अस्सलाम वालेकुम नमस्ते स्रियकाल जे जिनेंद्रव वेलकम बैक टो आवर न्यू व्लॉग तो गाइज आज का सीन ऐसा है नहीं कि अभी घर में माश्यालला इद की तायरी चालू हो गई है वेसे तो पहले से चालू हो गई थी बहुत पर अभी जरह और जो था तो ममी ने सब पहले से इफ्टटरी की तायरी करके रख दी सिफ़ उनको मैंने फ्रूट्स काटने के लिए बोला था बाकि उनको कुछ बानानी के लिए नहीं बोला आज बाहर से ऑप दिया उनके लिए तो मैं तो रॉक रह नहीं हुं गर पे इफ्तेर के लिए मैं जा रहा हूँ अपने मस्जिद पे तो मम्मी अलफिया तन्नुबाई घर पे इफ्तेर करेंगे तो मैं जाओंगा आज मस्जिद पे और फिर अपनी भी तरभी की नामस होने का आज मैं भी आज जाने आ लहाँ बाल बिल सेट करने के लिए तो चलो अब आपन निकलते में पहले तो आपको दिका दो बाहर क्या चालो एंगा जाओ इस देखो मैं आपी तीचन में आ गया तो इधर देखो मोमी ने क्या-क्या तायारी करके रखिए यह सब शिर्कुर्मा की दायारी हो गई मसज़ चालो ए यह देखो अलफिया बाहर चालो ए उसक कुंद मास लग रहा के तो अधीक है अधीक मेरा नाम की दर है रखिसे मुझे मेना नाम मिल गया की दर है बदा बदाओ ना मैं हट लगा दूंगा में यह पीकर गर में लाज़ जाएंगी पुरा घर में इंदी से बढ़ जाएंगा तो गाइज रोधा अगरे खोल के हो गया तरह अभी की नमाज भी हो गई और फिर मैं आभी आया वार्चल भाई और उमकर भाई के पास बाल पुड़े सेट करने के लिए इसे इसे क्यों बेट है तो बोले आरे आंदेरा करके वेट देखो आपने आर्चल भाई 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 भी बहुत बीजी रहते फाइनली आज टाइम मिले आपने लिए तो अभी करते आपन जल्दी से हेरकट भाई के पास और एक क्लाइंट है अभी कितने बज़रे दिखा हो गया आपको यह देखो साड़े दस अभी मेराज हेरकट व पास प्लाइंट है तो गाईज भो गया इदर बाल सेट करके बेर्ड भी सेट कर दिये और देखो भाई ने कितने बाजाय में को इदर बारा बज़रे दस मिनिट जलो अभी जल्दी जाते गर पर भूप भी बहुत लगी आई के पास आया ने हेरकट के लिए तो तो टाइम को और क्यों गसरा तुमारा भाई बरतन आइओ कि तो मेरी बहाबी और मतलब ममी और अलपिया ने श्रली निकाले ना तो उनकी हां पर मेंडी लगी लेकर पिर मैं बरतन दो रहां आप में तन्डु आई में दो और आभी में दो रहा हूं और हमरी जो माउशी है वहां चू तो गैस आगै अभी नमास पढ़के अभी जाते हो अर ठोड़ा सो जाते और फिर उठने के बाद मिलता हूँ आपसे और जल्दी आगा है आज रही के दो डबिला तो जल्ली या जल्ली या जल्ली आज अज चल्ली तो गाइज मैं आपको आज का सीन बताता हूँ आज मुम्मी ने फिर से आपने पूरे फैमिली को गर पे इव्तेरी के लिए बुलाया है क्योंकि आज हो सकता है इंशाओलाह कभी आकरी रोजा हो तो इसलिए मम्मीने इशर façonप पो बोला कि घर पे आऊ खोल लग लेकी लिए तो आज सब लोग आने उले तो मम्मी वही तन्नु भाई को समझारी थी किया क्या लेकर आने गाए तो मुझमी ना भी क्या क्या बनने अले मुमी और फिर बार से भी कुछ-कुछ आएगा क्या क्या तो आभी तो नमस पढ़के हो गई अमरी जोर की तो अभी डिकाद हुमे अपको के सा क्या है देखो रोजदार समझा ना क्या लाने के pray अभू क्या लाने क। है बोल क्या लारे में शाड़े थीषाल्य थी चेल हुआ जांट इस तर्णो भाई आया है अभी तो अब आपन देखते उसने सामन भरबर लाया कि नहीं नहीं क्या मम्हें वापस उसको कुछ ना कुछ चिल लाते जाए लगता है तर्णो भाई आया क्या के लाया बोल दूर कितता है हा और आपोना दे किती टी और झूकार्टी और यह तो बोले भी नहीं थे थे यह बोले इझा to जैली एक किली ज़े थे जैली एक किली जैल्पी ईक किलीclass थे यह तोड चलो बाई अच्छा काम करा जाल मस्की litt में जाइ नमाज ने पढ़ने की जाते हैं किचन में तयारी करते हैं चलो उटो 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 थैंक यू तो जी मैं आगरे किचन में तयारी चारे हुई क्या बना रहे हैं तो गाइस मैं आभी आया नमास पढ़के और थोड़ी सी नीन लग गए थी तो सो गया था नमास पढ़ा और अभी आया विदर देखो मम्मी और रहे क्या कर रहे तो पाप रहे हैं तो गजब हो गया नाजनीं चाची जल्दी कर सके आए मैं अभी वह सोचा के नाजनीं चाची हमेशा के जाइसा लेट आएंगे बर नाजनीं चाची आज सबसे पहले आके वाइट इसे कैसे क्या अच्छा मेंदी लागाने गईते वाओ माशाल्ला आच्छा को वाई श्रूट्स काटरे और मम्मे मेंदर उने के टिशेट बनारे आउ अल्फिया क्या बनारे और फिर तुम कुछ बनने आले न हो आपकर विनालुच तो बनने आले लिए ने अलुट्ध बनना विना आलू अच्छा अपना शरुब भाई भी आया और बाई और बाई है कुछ तो बोलो हाथ तो दिखा तुमरा हमेशा कि जैसे हाँ तो इंधर देखो अब ये तायरी चालूए गाइस अज दिन चाची प्रॉपर सुपर विजन कर रहे के ठीक से काम कर रहे के नहीं कि अज़ पाइब और अज़ पाइब दो रमदार रोजा को लेकर दो मिनिट पर आए ले ये लोग दो मिनिट पर देह को टॉपर बैंच ज़्मिन अब कर तो यह तो दिखरा नहीं है चलो और में दीका तो आज गाएगा अब चलो प्रावी जाते हैं प्रावी जाते हो आज मेरे साथ भूत बड़ा धोका हो गया है वह बड़ा धोका में को यह न मतलब और वो दोका किस ने दिया मालूम है क्या और कोई नहीं मम्मी और अल्फिया ने दोका दिले में को तो वो क्या दोका है न वो यही बताएंगे इदर मम्मी इदर आओ तुम इदर आओ तन्नु इदर आ तू भी इदर आओ इदर आओ इदर इदर आओ इदर आओ इदर आओ अगया तो चुन दोका दिले ना तन्नु बोल जारा क्या दोका दिलोगों तुजान दो यह बोलेगे ने ज़िए चिकन बोलके मुझे मतन का खिलाई और माटन कातने पोच्छ पाई तुम को समझा हुआ है नहीं समझा पर मैं इनलों जुड बाद क्यों करें तो आपको मालूम पड़ा किससे मालूम पड़ा तो यह ने को आपने शोट भाई से मालूम पड़ा और ने वालुम चला आपको लागा अभी मम्मी और आल फिया भोली चिकन कहें तो में खाया है सब देखो आईसा अभी दोका दिया है वेको फिर आभी ओ यह कहा है इत्ता सारा खाना कहें और खाने करो इदर फिर चलो अभी यह व्लोग कोश्वातन को अपन इदर ही करते है अगला वखज़र व्लोग करते यह व्लोग कोन सा एगा है यह का यह कब लॉग आएगा अगलव अलस तो यह व्लॉग आपर निधर ही एंड करतें उमीद करतें कि आपको व्लॉग देख्के मजा आया होगा अगर वीडिया अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और सबस्क्राइब और अपन झाल झाल झाल